वस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत इद पर हिंदू लोगों को दावत पर बुलाने पर घर में घुसकर की मार पीड की गई पीडित गुलफशा का कहना है कि उसी की गली के रहने वाले कुछ लोगों से उनका विवाद चल रहा था जिसको लेकर दूसरे पक्ष ने कहा था अगर इद पर हिंदू समाज के लोग घर आये तो तुम्हें मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ने दी जाएगी और ना इस मोहले में रहने दिया जाएगा जिस बात को नजर अंदाज करते हुए महिला की घरवालों ने अपने घर हिंदू लोगों को दावत पर बुला लिया जिसके बाद आरोपी पक्ष के लोगों ने घर में घुस कर बोरी तरह हंगामा किया और मार पीट की जिन में से एक आईसियू में भड़ती है पीडिता ने आरोपियों के नाम जावेद समर, मुस्ताकीम, फैसलादी बताये हैं शिकायती पत्र लेकर पीडित पक्ष ने अससपी आफिस पहुँच कर लगाई नियाय की गुहार जैसे भी वोगाना खाके निकले उनोंने जिन से एमाई लाड़ाई हुई है उन्होंने तरह पार हमला बोल दिया हमारे पांचे भईय उन्हीं के मारा और मेरे भईयय के एक इतनी सीडिया साला से खाला से तो आयसे ते पिर मुसल्मानों नहीं मारा तो एक नमय शावेद समरे मुटकीम मुटकीम की लड़का काने में शिकाट करिया अपने आने में गए ते पर उनों नों सुनी दिनी बिलकुल भी रिपोर्ट दर्जी परेशा था लिए आप भी मुस्लिम हों हम भी मुस्लिम हैं अब क्या कह अप्तान से मिली तप्तान साब ने क्या सिंद्ट क्या थिया रहे कि कार रिवाई करेंगे एक गुलबसा है यह से सवली ताना मुंडाडी के रहने वाली जिन्हों ने प्रास्ना पत्मेंकित किया है पुझ लोग ने उसकी घरवनों के साथ तीस शेकों इक मारपीट की थी जब कि अब दूसरे पक्समें इनके फादर और इनके भाई और यह फुद भी नामज़न हैं एक मारपीट का मुगतमा दर्ज किया गया है इसमें विदिक कारवई की जा रही है इनका जो यह आरोप है कि हमें बुलाया है और ने लोगों को बुलाया जाने पर हमारे साथ मार पीट की गई है इसमें बुलाया जारोप बुलाया जारोप बुलाया जारोप है